पता, तो वो लोगों ने निमंत्रण भेजा है कि संदीप जी को आना है वहाँ पर पच्चीस छब्बीस तारीख को लोग भूख हड़ताल करेंगे, उसका समर्थन आप लोग करते कि नहीं?
बिल्कुल, हम उनसे पूछिए ना कि उनको ये कहा कौन है करने के लिए।
बिल्कुल आपने कहा है, आपने हमारे ही चैनल पर कहा था।
हम आपके चैनल पे कहा, यहाँ पे सौ लोग आए थे, बाहर मीटिंग किए, वहाँ पे हमने कहा कि आप सत्रह सौ अठहत्तर हैं, आप जिस दिन यहाँ पे एक हज़ार लोग उतर जाएंगे आपका मामला क्लिंच हो जाएगा। समझिए कि ये BJP के लोग जो हैं उनको देश का संविधान पसंद नहीं है। क्यों नहीं पसंद है? क्योंकि संविधान में लोगों की बराबरी की बात कही गई है और सामंतवाद कभी नहीं चाहेगा कि लोग बराबर हों। उनको
मेरे साथ बातचीत करने के लिए पालीगंज के माले के विधायक संदीप सौरभ जी हैं, इनसे हम बात करेंगे कि बिहार से ही हिंदू राष्ट्र का आगाज़ होगा, बाबा बागेश्वर धाम के पीठाधीश धीरेन्द्र शास्त्री जाते जाते कह गए, कैसे देखते हैं? और उसके बाद उनके कहने के बाद नौबतपुर में भीमराव ambedkar Saheb जो कि संविधान निर्माता है, उनके मूर्ति को तोड़ा गया। उसके बाद दो दिन पहले फिर गया में उनके मूर्ति को तोड़ा गया बाबा साहब के। तो क्या लगता है बाबा साहब की मूर्ति को तोड़ करके, उनके विचारों को तोड़ करके उसकी आड़ में हिंदू राष्ट्र बनाने की कोशिश की जा रही है?
देखिए, ये निश्चित तौर से संयोग नहीं है बल्कि एक प्रयोग है कि धीरेन्द्र शास्त्री जिस दिन नौबतपुर से जाते हैं, उनका कार्यक्रम का जिस दिन समापन होता है और वो घोषणा करते हैं कि हिंदू राष्ट्र बनने का आगाज़ जो है वो बिहार से होगा। और बाबा साहब ने क्या कहा था कि अगर हिंदुस्तान हिंदू राष्ट्र बना तो ये इसके लिए सबसे बड़ा दुर्भाग्य होगा, क्योंकि हिंदू राष्ट्र का सीधा मतलब है पुराने वर्णाश्रम व्यवस्था, जातिगत भेदभाव, सामंती जकड़न को और मजबूती कर, प्रदान कर देना, जहाँ पे जनता के पास, गरीबों के पास, दलितों और पिछड़ों के पास, महिलाओं के पास कोई अधिकार नहीं बचेंगे। यही तो मतलब है। तो एक हिंदू राष्ट्र की वकालत करने वाला व्यक्ति वहाँ से जाता है और उसके उन्माद में वहाँ पे हिंदू राष्ट्र का विरोध करने वाले एक महात्मा का जो मूर्ति है उसको तोड़ दिया जाता है। ये तो संयोग नहीं है, जानबूझ के किया गया है। अब बात है कि BJP के लोगों को, और इसके पीछे BJP है, इसमें कोई किसी को डाउट नहीं है, उनको उनको लग, उसके पहले गया में तोड़ा गया, उससे पहले सिवान में इस तरह का कांड किया गया, तो छपरा में किया गया।
फिर दो दिन पहले गया में भी तोड़ा गया, छपरा में भी तोड़ा गया।
तो आप समझिए कि ये BJP के लोग जो हैं उनको देश का संविधान पसंद नहीं है। क्यों नहीं पसंद है? क्योंकि संविधान में लोगों की बराबरी की बात कही गई है और सामंतवाद कभी नहीं चाहेगा कि लोग बराबर हों। उनको लगे कि एक ज़मींदार हो और दूसरा जो है वो आम किसान हो, आम गरीब हो, खेती खेतीहर मजदूर हो। यही तो लोग चाहते थे।
तो संविधान तो हर दलित को भी एक वोट दे दिया और जमींदार को भी एक ही वोट देना है, तो ये तो चुभने वाली बात उनके लिए हो गई कि उनको भी एक वोट का अधिकार, हमको भी एक वोट का अधिकार, हमको कम से कम दस वोट का अधिकार मिलना चाहिए था या उनको नहीं मिलना चाहिए था, मुसलमानों को नहीं मिलना चाहिए था। कहते ही हैं भाजपा के लोग विधानसभा में कह ही रहे थे कि मुसलमानों से बचाव कहे थे कि वोटिंग राइट छीन लो।
बचौल बचौल बोले थे, अधिकार छीन लेना चाहिए।
तो असल में बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की जो विचारधारा है, जो आधुनिक राष्ट्र के निर्माण का एक तरह का कहिए कि प्रकाश स्तंभ है, उसको देख करके लोग आगे बढ़ते हैं।
तो कुछ लोग संदीप जी ये कह रहे हैं कि अगर हिंदू राष्ट्र बन जाएगा तो किसी को कोई दिक्कत और तकलीफ नहीं होगी, आखिर महागठबंधन के लोगों को क्यों तकलीफ हो रही है?
हिंदू राष्ट्र से क्या मतलब है उनका?
वो लोग तो फायदा गिना रहे हैं।
हिंदू राष्ट्र क्या क्या फायदा हो सकता है? क्या सारे हिंदुओं को रोजगार मिल जाएगा?
वो लोग कह रहे हैं, वो लोग कह रहे हैं कि छप्पन इस्लामिक कंट्री है लेकिन एक हिंदू राष्ट्र एक भी नहीं है, तो हमारा देश हिंदू राष्ट्र होना चाहिए।
क्या सारे हिंदुओं को अधिकार मिल जाएंगे? क्यों हिंदू राष्ट्र होना चाहिए? इस देश को बनाने में सबका खून शामिल है, है ना? किसी के अकेले का तो हिंदुस्तान है नहीं। देश को आज़ाद कराने में, देश की पहचान बनाने में एक साझी संस्कृति, एक साझी विरासत, एक साझी शहादत है। तो उसको तोड़ करके नफरत के आधार पर आप हिंदू राष्ट्र बना के क्या हासिल कर लेंगे? जब देश आज़ाद हुआ तो आज़ाद कराने वाले लोग, संविधान लिखने वाले लोग बेवकूफ़ तो नहीं थे कि उन्होंने देश को धर्मनिरपेक्ष कहा? कहा ना। पाकिस्तान अलग हुआ तो उसको तो इस्लामिक राष्ट्र बना लिया लोग, तो वो क्या तरक्की कर लगे आज? पाकिस्तान तो मुस्लिम देश है, तो क्या उसका तरक्की हो गया? और हम हिंदू राष्ट्र बन जाएंगे तो क्या तरक्की ऐसा कर लेंगे?
मतलब आपको लगता है कि ये लोग जो बोल रहे हैं हिंदू राष्ट्र, यानी वो पाकिस्तान बनाने के चक्कर में लगे हैं?
वो लोग कुछ नहीं करने के चक्कर में है, जनता को इन्हीं मुद्दों में हिंदू राष्ट्र, मुसलमान राष्ट्र के नाम पे फंसाए रखना चाहते हैं। और जनता का जो मुद्दा है, शिक्षा, रोजगार, गरीबी, बे-, बे-, बेरोजगारी, भुखमरी, ये सब जो मुद्दे जनता के हैं, उनकी तरफ से लोगों को ध्यान हटाना चाहती है सरकार। यही तो बात है। नहीं तो हिंदू राष्ट्र से किसी को क्या लेना देना है? आज तक किसी को जरूरत तो नहीं पड़ी हिंदू राष्ट्र की। यही ना बात है।
आखिर BJP वाले, BJP वाले तो बोल रहे हैं कि हिंदू राष्ट्र घोषणा खाली करना, हिंदू राष्ट्र तो है ही भारत, घोषणा खाली करना है।
कैसे घोषणा कर देंगे वो लोग? उन लोग का बाप का राज है बिहार में और देश में, उनका राज है कि वो लोग घोषणा कर देंगे और घोषित हो जाएगा।
बाबा भी जाते हैं तो कह खाली घोषणा बाकी है।
कह दीजिए, कहने से कम, उनके कहने से कोई फर्क पड़ता है?
बाबा कह के गए धीरेन्द्र शास्त्री।
बाबा को तो कायदे से अरेस्ट होना चाहिए। देश में, देश की संविधान का अगर प्रियम्बल को आप पढ़ें तो हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी धर्मनिरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्य बनाने के लिए, यही ना है। तो आप संविधान के प्रियम्बल का अगर उल्लंघन कर रहे हैं और पब्लिक इवेंट के रूप में उसको क्रिएट कर रहे हैं, तो आप तो संवैधानिक काम नहीं कर रहे हैं। तो आपके खिलाफ तो आईपीसी की धारा बनी हुई है।
भारत का जो कानून संहिता है उसमें तो इसका धारा बना हुआ है।
सर सरकार सर तो वो तो यहाँ पर बोल कर गया, सरकार तो आप ही की थी ना सर।
अब तो सरकार तो देश में किसका आप जान ही रहे हैं, तो कोई एफआईआर करेगा तो कार्रवाई हो सकती है, उसमें होना चाहिए कार्रवाई, कर ही सकते हैं हम लोग।
तो बिहार में सर आप लोग की है ना, तो आप ही लोग कर देते एफ I R.
लेकिन सिर्फ कार्रवाई की बात नहीं है, आप एक एफआईआर कर देंगे उससे चीज़ें बदल जाएंगी, वो बात नहीं है। समूचे देश के अंदर घूम घूम करके भाजपा आरएसएस के लोग, और ये आप समझ लीजिए कि बाबा का एक एकमात्र यात्रा नहीं है बिहार में, अभी ये गया में फिर प्लान कर रहे हैं। और चुनाव से पहले इनका सीधा एजेंडा है, इन चुनाव से पहले इनका सीधा एजेंडा है कि बिहार को किसी तरीके से सांप्रदायिक रंग में रंग देना है।
सीतामढ़ी में भी है, गया में है, सीतामढ़ी में है, बक्सर में भी है।
वही तो कर रहे हैं कि इनका पूरा प्लान बना हुआ है। और जिनको लगता है कि धीरेन्द्र शास्त्री या इस तरह के कोई भी बाबा वो आध्यात्म की बात करने आ रहे हैं, धर्म के अंदर जो क्रक्स धर्म का है, निचोड़ है, उसका ज्ञान बांटने आ रहे हैं, तो गलत हैं लोग। ये लोग सिर्फ उन्माद के आधार पर भाजपा का बैटिंग करने के लिए आ रहे हैं।
अच्छा सर,
और देखिए उनका खलासी ड्राइवर कौन थे? रामकृपाल यादव जी थे। वो जो दिल्ली से गवैया हैं, क्या नाम है उनका, मनोज तिवारी, वो थे।
मनोज तिवारी।
तो ये लोग उनके साथ बैठे हुए हैं, ये लोग प्लान कर रहे हैं इनका कार्यक्रम। तो भाजपा को जब कहीं कुछ नहीं मिल रहा है तो इनको लग रहा है कि बाबाओं को उतार करके ये बिहार की जनता में पहुंच जाएंगे। बिहार की जनता इतनी बेवकूफ़ कभी रही नहीं, इतिहास ही नहीं बिहार का है।
अच्छा संदीप जी ये बताइए, अच्छा ये बताइए संदीप जी कि BSSC 2014 का सत्रह सौ अठहत्तर अभ्यर्थी का मैटर तो आपको बखूबी पता है, शून्य काल में आप लोग इस मैटर को उठाया भी था, लेकिन सरकार से, सरकार के लोगों से आपने मिला, आयोग के लोगों से मिला, उनका क्या रिस्पॉन्स मिला?
रिस्पॉन्स तो क्या हम कहें, हम तो गए आयोग के पास तो आयोग ने गोल मटोल जवाब दिया, वो करने के मूड में नहीं है। हम मुख्यमंत्री को जब ये बात कहें तो उन्होंने यही मेरे ही लेटर को कहा कि ठीक हम दिखवा लेते हैं, और फिर से मामला आयोग को भेज दिया। जब आयोग ही इसको कर देता तो हम मुख्यमंत्री के पास क्यों जाते? तो कायदे से सरकार को बैठ करके ये जो सारे आयोगों को स्वायत्तता के नाम पे आपने मनमानी करने का जो अधिकार दे दिया है, इस पे तो विचार सरकार को करना चाहिए।
अच्छा संदीप जी, कल यानी 25, कल और परसों दो दिन वो लोग आ करके गर्दनी बाग में अनशन करने वाले सत्रह सौ अठहत्तर अभ्यर्थी, आपको पता होगा और नहीं पता तो वो लोगों ने निमंत्रण भेजा है कि संदीप जी को आना है वहाँ पर 25-26 तारीख को लोग भूख हड़ताल करेंगे, उसका समर्थन आप लोग करते कि नहीं?
बिल्कुल, हम उनसे पूछे ना कि उनको ये कहा कौन है करने के लिए।
बिल्कुल आपने कहा है, आपने हमारे ही चैनल पर कहा था
हम आपके चैनल पे कहा, यहाँ पे सौ लोग आए थे, बाहर मीटिंग किए, वहाँ पे हमने कहा कि आप सत्रह सौ अठहत्तर हैं, आप जिस दिन यहाँ पे एक हज़ार लोग उतर जाएंगे आपका मामला क्लिंच हो जाएगा। वो लोग एक हज़ार हो ही नहीं रहे हैं। तो अगला आंदोलन अगर उनका हो रहा है तो हम तो अच्छा है, हमारा हम तो समर्थन क्या, हम तो सुझाव देने वाले हैं, हम तो आंदोलन को आयोजित करने वाले में से हैं, हम तो दूसरों को निमंत्रित देंगे।
जी। आप लोग, आपको तो बुलाया गया, निमंत्रण भेजा गया मेरे तरफ से कि उनको बोलिएगा कि वो आए 25 और 26 तारीख को, और जितने भी माले के विधायक है, क्योंकि वो लोग ही छात्र का मुद्दा ज़्यादातर उठाते हैं।
माले के विधायक से सिर्फ मामला नहीं होगा ना, आरजेडी के विधायकों को भी लोग कहें, जदयू के विधायकों को भी लोग कहें, और आयोग के ऊपर थोड़ा सा और दबाव बनाया जाए। तो हमने तो कई लेवल पे प्रयास किया हुआ है और मेरे ही प्रयास से मामला यहाँ तक पहुँचा था, लेकिन अभी इसको क्लिंच कराने में तो मुश्किल काम है और राजनीतिक परिदृश्य जो है बदलते जाता है। तो हर समय मुख्यमंत्री इंटरेस्टेड नहीं रहेंगे कि BSSC के एक पुराने बहाली के मैटर पे हम बात करेंगे। एक समय में उनसे बात मेरी हुई, दो बार बात हुई बल्कि।
तो संदीप जी, आपको ऐसा नहीं लगता है कि पाँच साल में एक बार एग्जाम हो जाता है, लेकिन दस साल में एक वैकेंसी क्लियर नहीं होती है?
वो मामला इसमें नहीं है, इसमें बहुत जटिलताएं बहुत तरह की थी। तो ये वैकेंसी ऐसा नहीं क्लियर नहीं है, वैकेंसी तो क्लियर है, बच्चे तो जॉब कर रहे हैं जिनका हो गया है।
हम्म, कर रहे हैं।
अब ये जो बचे हुए लोग हैं जिनकी नियुक्ति गलत चयन प्रक्रिया के चलते, आयोग के गलतियों के चलते जिनकी नियुक्ति नहीं हो पाई, ये लोग बचे हुए हैं। तो वैकेंसी ये पूरा हो चुका है और इनका जो है इनके साथ इंसाफ हो, ये तो हम भी चाहते हैं।
तो इनके साथ इंसाफ हो ऐसा संदीप सौरभ भी जाते हैं, जा, चाहते हैं और इनका समर्थन संदीप सौरभ करेंगे। पच्चीस छब्बीस तारीख को गर्दनी बाग हड़ताल में ये भी शामिल होंगे और इनका कहना है कि आयोग की गलत चयन प्रक्रिया की वजह से ये लोग बाहर हुए हैं और हम सरकार से बात करेंगे, रिक्वेस्ट करेंगे कि सरकार जल्द से जल्द इनकी ज्वाइनिंग कराए। तो साथियों, आपकी क्या प्रतिक्रिया कमेंट्स में जवाब जरूर दें। अगर आप हमें यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें, फेसबुक पर देख रहे हैं तो शेयर और फॉलो जरूर करें। धन्यवाद।
आप देख रहे हैं DESHPREM NEWS.